तो जय हिंद साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में आप लोगों को बताने जा रहा हूँ SSC GD और एसएससी MTS की जो तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के खूब महत्वपूर्ण होने वाला है। आप लोगों को मैं 40 क्वेश्चन दिखाने जा रहा हूँ जो एसएससी के एग्जाम में आप लोगों को आया हुआ है, ठीक है। तो GK GS आप लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं, ज़रूर आप लोग लास्ट तक देखिएगा, उसके बाद ही आप लोग समझ पाएंगे किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं एसएससी के एग्जाम में। और विशेष करके देखिए SSC GD और MTS वालों के लिए खूब महत्वपूर्ण ये सेशन होने वाला है, तो ज़रूर लास्ट तक बने रहेगा। तो शुरू करते हैं। देखिए आज का पहला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत के पश्चिम तट पर स्थित है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? गुजरात, ठीक है। अगले प्रश्न देख लेते हैं जो पूछे जाते हैं एसएससी के एग्जाम में। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना किया गया था, ठीक है। और इसका अधिवेशन देखिए पहला कहाँ हुआ था? तो दोस्तों मुंबई में हुआ था, मुंबई में। ये प्रश्न पूछ लेता है और इसके देखिए हुआ था। अगले प्रश्न देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न एसएससी के एग्जाम में पूछा जाता है, इस तरह का प्रश्न आया हुआ सब प्रश्न है। भारत का पहला परमाणु परीक्षण किस वर्ष में किया गया था? तो 1974 में किया गया था। 1974 18 मई को किया गया था दोस्तों, जो आप लोग याद रखिएगा। और कहाँ किया गया था? राजस्थान के पोखरण में किया गया था। तो दूसरा के बात करो और दूसरा तीसरा देखिए उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया था, तो ज़रूर आप लोग एडिशनल याद रखिएगा। अगले प्रश्न देख लेते हैं, प्रकाश वर्ष क्या है? तो दूरी और इकाई, ऑप्शन नंबर बी। अगले प्रश्न अगले प्रश्न देख लेते हैं, उष्णकटिबंधीय वर्षवन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, ठीक है, भूमध्य क्षेत्र में पाया जाता है। अगले प्रश्न देख लेते हैं, पानी की रासायनिक सूत्र क्या है? तो पानी पानी के रासायनिक सूत्र की बात करें दोस्तों H two O, option number A. अगले प्रश्न देख देख लेते हैं, अकबर के शासनकाल के दौरान किस प्रसिद्ध संगीतकार को नवरत्न में शामिल किया गया था? तो तानसेन का, ठीक है, अच्छे से आप लोग याद रखिएगा। अगले प्रश्न देखिए, रक्त में शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, इंसुलिन, ठीक है। भारतीय राज्य को भारत का चावल का कटोरा कहा जाता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number C, Andhra Pradesh. अगले प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय संविधान का अनुच्छेद ये किस किस अधिकार से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, ठीक है, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न देख लेते हैं, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? तो आम, ठीक है। अगले प्रश्न देख लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को मनाया जाता है।
अगले प्रश्न देख लेते हैं, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? तो पाँच वर्ष रहता है राष्ट्रपति का कार्यकाल। अगले प्रश्न देख लेते हैं, सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए नेपाल में स्थित है, यानी कि काठमांडू में। तो देखिए सार्क कब स्थापना किया गया था? तो सार्क की बात करते दोस्तों जो आठ दिसंबर, ठीक है, आठ दिसंबर को इसकी स्थापना, और साल की बात करते तो उन्नीस सौ पचासी में इसका स्थापना किया गया था सार्क। देखिए आठ देशों का एक समूह है जो सार्क में आठ देश शामिल है, ठीक है। कहते हैं सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नेपाल काठमांडू में स्थित है। इसमें कितने देश शामिल है दोस्तों? तो आठ देश शामिल है। और कब स्थापना किया गया था? तो उन्नीस सौ पचासी में इसका स्थापना किया गया था दोस्तों, ठीक है, जरूर याद रखिएगा। इसमें इंडिया, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका इसमें शामिल है, ठीक है। और इस तरह के प्रश्न पूछ सकता है जो कौन सा देश शामिल नहीं है, तो जरूर आप लोग याद रखिएगा। आठ देश का नाम आप लोगों को मैं यहाँ पर दिखा दिया हूँ। अगले प्रश्न देख लेते हैं, भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो इंदिरा गांधी, ठीक है। तो देखिए इंदिरा गांधी कब पहली बार प्रधानमंत्री के पद पर बनी थी? तो उन्नीस सौ छियासठ में, ठीक है, उन्नीस सौ छियासठ में पहली बार प्रधानमंत्री बनी थी। और इसके कार्यकाल की बात करें तो उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ सतहत्तर जो पहली बार फर्स्ट टाइम बनी थी। और दूसरी बार की बात करो तो जो सेकेंड टाइम प्रधानमंत्री बनी थी। इंदिरा की बात करो तो देखिए दोबारा जो बनी थी उन्नीस सौ अस्सी से लेकर चौरासी, ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी तक प्रधानमंत्री के पद पर बनी थी, तभी उनकी हत्या कर दिया गया था। अगले प्रश्न देख लेते हैं। अगले प्रश्न है इम्पोर्टेंट जो विटामिन से रिलेटेड प्रश्न है, तो किस विटामिन की कमी से रतौंधी यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस होती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। मनुष्य के शरीर में रक्त का शुद्धिकरण किस अंग के द्वारा होता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? गुर्दे, किडनी के द्वारा होता है दोस्तों। गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी। तो देखिए साल की बात करो तो साल की बात करो तो तीन सौ उन्नीस ईस्वी से लेकर यहाँ पर तीन सौ बीस ईस्वी में जो अपने शासन काल के समय जो शुरू समय स्थापना किए थे, ठीक है, याद रखिएगा। देख लेते हैं जो निम्नलिखित में से कौन सा गैस वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number B, nitrogen. अगले प्रश्न देख लेते हैं, भारत की पहली राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, जो इसका नाम परिवर्तन कर कर जो अभी रामगंगा नेशनल पार्क है, कहाँ स्थित है? ये उत्तराखंड में, ठीक है।
जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो स्थित है दोस्तों उत्तराखंड में, और पहला जो नाम था तो हेली नेशनल पार्क, ठीक है, पहला जो पहले पहले जो इसका नाम था तो हेली नेशनल पार्क इसका नाम था, ठीक है। अभी इसका जो नाम है, ठीक है, तो रामगंगा, ठीक है, इसका नाम अभी रामगंगा नेशनल पार्क हो गया है, ज़रूर आप लोग याद रखिएगा। इसकी स्थापना की बात करें तो देखिए इसकी स्थापना जो हुआ था 1936 में, जो भारत में पहली बार नेशनल पार्क की स्थापना किया गया था, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, तो ज़रूर आप लोग एडिशनल याद रखिएगा। अगले प्रश्न देख लेते हैं, भारत के किस राज्य में सूर्य सबसे पहले उदय होता है? तो अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। देखिए हमारे भारत के आप लोग मैप देखिए। और अगले प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय संसद दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किसके द्वारा बुलाई जाती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति, ठीक है। अगले प्रश्न देखिए, भारतीय राज्य की राजभाषा कौन सी है? तो ऑप्शन नंबर सी हिंदी, ठीक है। अगले प्रश्न, मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डियाँ कौन सी होती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? फीमर, ठीक है, जांघ में जो स्थित है। अगले प्रश्न देख लेते हैं, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया में कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑक्सीजन, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न, रक्त में कौन सा तत्व ऑक्सीजन का परिवहन करता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? हीमोग्लोबिन, ठीक है। अगले प्रश्न देख लेते हैं, दाब की इकाई क्या है? तो दाब की इकाई की बात करें तो पास्कल। अगले, तो अगले प्रश्न देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो वह तत्व जो कभी भी मेटल नहीं बन सकता है, तो ऑप्शन नंबर बी कार्बन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। प्रश्न देख लेते हैं, भारत के सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल के आधार पर कौन सा है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी राजस्थान, ठीक है। अगले प्रश्न देखिए, विश्व के सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? एशिया, ठीक है। प्रश्न पूछे गए हैं, देख लेते हैं, इस तरह के प्रश्न आप लोग एग्जाम में देखने मिलेगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो मुंबई में, ठीक है, इसका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number C, vitamin C की कमी से स्कर्वी रोग होता है। एक और इम्पोर्टेंट प्रश्न देख लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? 1945 में संयुक्त राष्ट्र की स्थापना किया गया था दोस्तों। अगले प्रश्न जो आप लोगों के इम्पोर्टेंट प्रश्न है, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है दोस्तों। अगले प्रश्न देखिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में आपातकाल की घोषणा का प्रावधान है? तो ऑप्शन अगले प्रश्न देख लेते हैं जो एसएससी एग्जाम में पूछे जाते हैं। भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? तो आर्यभट्ट, ऑप्शन नंबर डी।
अगले प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न देख लेते हैं, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, जिनेवा में स्थित है। तो अगले प्रश्न देख लेते हैं, हिमाचल प्रदेश का राजधानी कौन सी है? ठीक है, तो इस तरह का प्रश्न देखिए आप लोग का इजी टाइप का प्रश्न पूछ सकता है। तो अगले प्रश्न देख लेते हैं, हिमाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है? तो आप लोग जानते होंगे तो ज़रूर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा दोस्तों, और आप लोगों के लिए मैं प्रश्न होमवर्क के लिए दे जाता हूँ, ज़रूर आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखिएगा। ठीक है, हिमाचल प्रदेश का राजधानी क्या होगा? तो, तो देखिए हमारा यूट्यूब चैनल का नाम दोस्तों BHUTNI PHYSICAL ACADEMY है, ज़रूर आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे दूंगा और व्हाट्सअप चैनल का लिंक दे दूंगा, ज़रूर आप लोग जुड़ जाएगा, वहाँ पर आप लोग का मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा एक क्लास का। तो जो लोग हमारे साथ बने हैं ज़रूर इस वीडियो को भाई लोग शेयर करिए, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।